Hello friends, welcome back to my channel. और आज हम बनाएँगे आटे की rasmalai. तो इसके लिए सबसे पहले गैस को ऑन कर लेते हैं, इस पर एक नॉन स्टिक कढ़ाई चढ़ा लेते हैं। तो जैसा मैंने बताया कि आटे की rasmalai तो यहाँ मैं अरारोट के आटे से मिठाई बना रही हूँ और इसके लिए सबसे पहले इसमें दो कप दूध डाल लेंगे। यहाँ मैंने दूध के साथ मलाई भी डाल लिया है, जो इसमें ऊपर मलाई जमा हुआ था उसे भी डाल लिया है। उसे टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। अब इसमें एक उबाल आने देंगे। तो अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। और ये देखिए, इसमें उबाल आ चुका है। तो इसे स्पैचुला से इस तरह से चला देते हैं ताकि यह कढ़ाई के पेंदी में ना चिपके। और अब हम आधा कप ठंडा दूध लेंगे। उसमें हम दो टेबल स्पून अरारोट का आटा डालेंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए हमने इसे मिक्स कर लिया है और अब इसे धीरे धीरे उबले हुए दूध में डालेंगे और गैस का फ्लेम कर देंगे लो टू मीडियम। ये देखिए हमें धीरे धीरे डालना है, एक ही बार में पूरा नहीं डालना है और इसे रेगुलर चलाते रहना है। ये देखिए डालने के तुरंत बाद ये ठीक हो जाता है। तो अब हम इसमें चार बड़े चम्मच शक्कर डाल लेंगे। अपने स्वाद के अनुसार डालेंगे। ज़्यादा मीठा खाते हैं तो ज़्यादा और कम मीठा खाते हैं तो कम डालेंगे। और इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसको तब तक चलाकर मिक्स करेंगे जब तक यह शक्कर मेल्ट ना हो जाए। ये देखिए शक्कर मेल्ट हो गया है। तो अब हम इसमें एक पिंच हल्दी का पाउडर डाल देते हैं। ये पाउडर हम कलर लाने के लिए डालेंगे। आप इसकी जगह केसर भी डाल सकते हैं, आप इसकी जगह येलो फ़ूड कलर भी डाल सकते हैं। और उसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पे हम एक चम्मच डाल लेते हैं छोटी इलायची का पाउडर, इससे स्वाद बड़ा अच्छा आएगा। आप इस तरह से custard powder के बिना custard भी बना सकते हैं। इससे स्वाद थोड़ा बहुत custard जैसा ही आता है। और अब इसमें हम डाल देते हैं कुछ चॉप्ड किए हुए ड्राई फ्रूट्स और इसे भी मिक्स कर लेंगे।
तो देखिए, इसे भी हमने मिक्स कर लिया है। चारों तरफ़ जो लगा हुआ है किनारे में, उसे अच्छी तरह से छुड़ा लेंगे और पेंदी में जो चिपका होगा उसे भी अच्छी तरह से छुड़ा लेंगे और यहीं पे हम गैस को ऑफ़ कर लेते हैं और इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। अब यहाँ पे हमने ब्रेड ले लिया है तो मैंने यहाँ पे चार ब्रेड लिया है। आप पाँच ब्रेड भी ले सकते हैं छः ब्रेड भी ले सकते हैं। तो सबसे पहले इसका कॉर्नर यानी किनारा हम इस तरह से कट करके हटा लेंगे। किनारे के भाग को हमें इस्तेमाल नहीं करना है, बीच वाले सफ़ेद भाग को हमें इस्तेमाल करना है और इसे बीच से ट्रायंगल शेप में काट लेंगे। तो यहाँ एक ब्रेड को मैंने दो भाग किया है और फिर से वो दोनों भाग को फिर से मैंने ट्रायंगल शेप में कट कर लिया है, यानी एक ब्रेड में हमने चार भाग किया है। अब हम एक कटोरी में दो चम्मच ठंडा दूध ले लेंगे और चम्मच से एक स्लाइस के ऊपर थोड़ा सा दूध को इस तरह से डाल लेंगे और दूसरे स्लाइस को ऊपर से रखकर दोनों हथेलियों के बीच में दबाकर इस तरह से जोड़ लेंगे। इसी तरह से सारे स्लाइसेस को दो दो पीस चिपका कर बना लेंगे और इसे प्लेट में अच्छी तरह से फैला लेते हैं। ये देखिए हमने सारे ब्रेड को कट करके इस तरह से फैला लिया और अब इसके ऊपर से अरारोट का जो हमने ग्रेवी बनाया है उसे डाल लेते हैं। ये देखिए डाल लिया है। अब इसके ऊपर से कटे हुए ड्राई फ्रूट से गार्निशिंग कर लेते हैं। इस तरह से ड्राई फ्रूट्स को ऊपर से डाल लेते हैं। ये देखने में काफ़ी अच्छा लगता है। तो आप भी इसे ट्राई कीजिए और कमेंट बॉक्स में हमें बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसा लगा। अच्छा लगा हो तो एक लाइक कर दीजिए और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।